Good morning students, class 8th and subject social studies, chapter number 1 Geography, our resources. Our resources का हम लोगों ने कल एक सीट आपने भेजी थी, मैंने एक सीट भेजी थी आपको, जिसमें कि आपने पढ़ा था कि रिसोर्स क्या होता है। नेक्स्ट है कि हमें रिसोर्स की ज़रूरत क्यों पड़ती है। The use of resource depend on, और हम जो यूज़ होता है रिसोर्स का वो किस पे डिपेंड करता है। The need of the people of a region, their knowledge, the level of technology they process. भाई रिसोर्स तो हर जगह पे मिलते हैं, बस ये है कि रिसोर्स किस क्षेत्र में है तो उसकी उन लोगों को ज़रूरत है कि नहीं है, और their knowledge, उस रिसोर्स के बारे में उनको जानकारी है कि नहीं है। The level of technology that process, और ऐसी मतलब तकनीकी कि जिससे कि उस रिसोर्स को प्रोसेस किया जाए। फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए क्रूड ऑयल है, क्रूड ऑयल से हम लोग पेट्रोल बनाते हैं, डीजल बनाते हैं, मिट्टी का तेल बनाते हैं, कैरोस और क्या बोलते हैं पेट्रोलियम जेली वगैरह सब कुछ बनाते हैं। अगर हमें उसका टेक्नोलॉजिकली प्रोसेस नहीं मालूम होगा तो हमारे लिए वो क्रूड ऑयल बेकार है। The mineral deposit in Africa were not valuable to the native as they were ignorant about their use. अब जैसे अफ्रीका में बहुत सारा मिनरल्स जमा है और बट उसके बारे में हम लोग अभी पूरी तरह से नहीं जानते, इसलिए वो हमारे लिए not valuable है। When the European set, uh, settlers explored and developed the mineral deposit, they became important resources. और जब यूरोपियन सेटलर्स अफ्रीका गए, वहाँ पर उन्होंने खोज की, डेवलप किया, मिनरल डिपॉजिट्स जो थे उनकी खोज की, तो वो इम्पोर्टेंट रिसोर्सेज बन गए। In developed country resources have been utilise efficiently while underdeveloped country are not to fully exploit their resources as they do not have the required technology. Developed countries में क्या है कि वो लोग अपने रिसोर्सेज का पूरा उपयोग कर, मतलब अच्छे से उपयोग करना जानते हैं, और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में क्या है कि अभी वो पूरी तरह से अपने रिसोर्सेज को उपयोग करना नहीं जान पाए या उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है जिससे कि वो अपने रिसोर्सेज का पूरा इस्तेमाल कर सकें। The importance of the use of a particular resource also change with time. For example, the forest of India earlier provide only timber, firewood to the locals.
The importance of use a particular resource, भाई किसी भी रिसोर्स को, मतलब पर्टिकुलर रिसोर्स की इम्पोर्टेंस उसके टाइम के हिसाब से होती है। जैसे कि भारत के जो जंगल हैं पुराने समय से वो सिर्फ उनका इस्तेमाल होता था किस लिए, इमारती, इमारती लकड़ियों का मतलब फर्नीचर बनाने के लिए या आग जलाने के लिए। After being converted to national parks not only do they preserve flora and fauna, और जब उसके बाद उन जंगलों को क्या किया गया कि नेशनल पार्क में कन्वर्ट कर लिया गया, जिससे कि वहाँ पर फ्लोरा और फूना मतलब जंगली जीव जंतु और जंगल को प्रिजर्व किया जाए। They also promote tourism to generate a lot of income. अब वहाँ पर क्या हो गया कि टूरिज्म को जनरेट करने लगे, टूरिज्म को बढ़ावा देने लगे और जिससे कि इनकम आने लगी। पहले क्या होता था कि भाई जंगलों को काट के उनकी लकड़ियाँ जलाने के काम आती थी या फर्नीचर बनाने के काम आते थे। अब क्या है कि उन जंगलों को भी प्रिजर्व कर लिया गया है और इनकम भी हो रही है उन्हीं जंगलों से। Therefore the term resource do not refer to a thing or a substance but it function और its ability to fulfil human needs. और इसीलिए रिसोर्स का मतलब यही होता है कि वो आपकी मतलब ह्यूमन नीड्स को पूरी तरह से फुलफिल करे। Types of resources, according to nature of resource they can be classified into three types, natural, human and human made. Resources तीन तरह से होते हैं, जैसे कि नेचुरल, नंबर एक है नेचुरल रिसोर्स, दूसरा है ह्यूमन और तीसरा है human made resource. Natural resources में क्या है, all resources that are obtained from nature are called natural resource. वो रिसोर्स जो कि हमें नेचर से मिलते हैं वो नेचुरल रिसोर्स होते हैं। On the basis of origin natural resources can be classified biotic and abiotic resources. और रिसोर्सेज के ओरिजिन के आधार पर हम लोग नेचुरल रिसोर्स को दो भागों में बांटते हैं, एक होता है बायोटिक रिसोर्सेज और दूसरा होता है अबायोटिक रिसोर्सेज। अब आ जाते हैं बायोटिक रिसोर्सेज क्या होता है और अबायोटिक रिसोर्सेज क्या होते हैं। Biotic resources, these are obtained from living organisms such as plants and animals. They include forest product, grass, herbs, crops, wild and domestic animals. Biotic resources में क्या होता है, जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होती है, जैसे कि प्लांट्स हो गए, जीव जंतु जानवर हो गए, ये सारे बायोटिक रिसोर्सेज में आते हैं।
They include forest, इसमें फॉरेस्ट के प्रोडक्ट जैसे घास, herbs, crops, wild domestic animals. They play an important role satisfy our day to day needs, और ये हमारी ज़रूरतों का दिन प्रतिदिन बहुत मतलब एक इम्पोर्टेंट रोल रखते हैं। All the biotic resources have the capacity to reproduce and regenerate within a period of time. और सारे बायोटिक रिसोर्सेज के पास ये कैपेसिटी होती है कि वो अपने मतलब अपने आप को रिप्रोड्यूस कर लें या रीजनरेट कर लें एक निश्चित टाइम में। Thus they are renewable resources, और इनको हम लोग रिन्यूएबल रिसोर्सेज भी कहते हैं। So students, read this sheet and if you have any problem you message me.